आईरवेद में दूद को संपूर्न आहार माना गया है। इसमें मौझूद मिनरल्स और विटामिन हमें सिहत मन रखते हैं लेकिन कई लोग दूद के साथ कुछ नाकुछ लेती हैं। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि दूद के साथ कौन सी चीजें लेने से आपको नुकसान हो सकता है। अगर आप दूद के साथ कुछ नमकीन खटी चीजें लहसूनादी खाती हैं तो थोड़ा साफधान हो जाएए। क्योंकि इससे आपके शरीड को नुकसान पहुंच सकता है। निमबू और नमकीन चीजों को दूद के साथ लेने से स्किन इंफेक्शन होने की आशंका होती है। दूद के साथ मून की दाल से बनी चीज कभी सेवन नहीं करना चाहिए। इसके लावा गाजर, शकरकंद, आलू, तेल, दही, नारियल, लहसुन को भी दूद के साथ ना लें। अगर ये चीज खाती हैं तो दूद का सेवन कम से कम दो घंटे के अंदर में करें। उड़त की दाल दूद के साथ खाने से हाट अटेक का खत्रा बढ़ता है। दूद के साथ खटी चीजे खाने से शरीर को नुकसान पहुंचता है। आईरवेद के अनुसार खटी चीजों के साथ दूद पीने से दूद विशैला हो जाता है। दूद की तासीर धंडी होती है, इसे किसी भी गर्म चीज के साथ नहीं पीना चाहिए। और तो और मचली के साथ दूद भूल कर भी नहीं पीए। यह ऐसा करने से सफेद दाग, गैस और एलर्जी की समस्या हो सकती है। डिवी लाइफ की रिपोर्ट